Hello friends, Manoj Kumar ji के जीएस स्टडी केंद्र के यूट्यूब चैनल फिर से आप लोगों का स्वागत है। हम लोग आज देखेंगे बिहार वस्तुनिष्ठ प्रश्न। बिहार से संबंधित जितने भी वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, महत्वपूर्ण प्रश्न है, उसको देखेंगे। तो इसको देखते हैं। पहला क्वेश्चन पहला क्वेश्चन है, बिहार क्षेत्र की चर्चा सर्वप्रथम किस साहित्यिक रचना, किस साहित्यिक रचना में है? तो बिहार क्षेत्र की चर्चा सर्वप्रथम शतपथ ब्राह्मण में है। निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से किस बौद्ध संगति का आयोजन बिहार क्षेत्र के अंदर नहीं हुआ था? जो चतुर्थ, इसका कश्मीर में हुआ था, कुंडलवन कश्मीर में हुआ था। बाकी प्रथम बौद्ध संगति का आयोजन राजगृह में किया गया था। द्वितीय बौद्ध संगति का आयोजन वैशाली में किया गया था और तृतीय बौद्ध संगति का आयोजन पाटलिपुत्र में किया गया था और चतुर्थ जो है कश्मीर में किया गया था, कुंडलवन कश्मीर में किया गया था। तो इसका चतुर्थ हो जाएगा। इसके बाद है द्वितीय बौद्ध संगति का आयोजन किसके काल में हुआ? तो द्वितीय बौद्ध संगति का आयोजन कालाशोक के काल में हुआ था। मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस शासक के अधीन प्रारंभ हुआ? तो बिंबिसार के शासन में प्रारंभ हुआ था मगध का उत्कर्ष। गोपी गुफा, गोपी गुफा का संबंध किस शासक से है? तो दशरथ से है। गोपी गुफा का संबंध किससे है? तो दशरथ से है। विद्या को प्रश्रय देने के क्रम में विक्रमशिला विश्वविद्यालय, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किस शासक ने किया? तो धर्मपाल ने किया। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने किया? धर्मपाल ने किया था। वह जनजाति जिसने बिहार में अफगान सत्ता को आरंभिक उत्कर्ष में निर्णायक भूमिका निभाई थी, वह कौन? तो वह थी अफगान नुहानी, नुहानी था। इसके बाद है मौर्यकालीन पाटलिपुत्र नगर प्रशासन के संबंध में जानकारी का प्रमुख स्रोत कौन है? तो है इंडिका। इंडिका में है, इंडिका में मौर्यकालीन पाटलिपुत्र नगर प्रशासन के संबंध में जानकारी प्राप्त होती है। इसके बाद बिहार के, बिहार के महत्वपूर्ण सूफी संतों में सबसे आरंभिक नाम किसका आता है? तो इमाम, इमाम ताज फकीह का नाम आता है। इमाम ताज फकीह का नाम आता है। इसके बाद बिहार में मुस्लिम प्रभुत्व को की स्थापना का वास्तविक श्रेय किसको दिया जाता है? तो बख्तियार खिलजी को दिया जाता है। बिहार में मुस्लिम प्रभुत्व की स्थापना का वास्तविक श्रेय किसको दिया जाता है? बख्तियार खिलजी को दिया जाता है। मिथिला के कर्नाट शासकों की राजधानी कहाँ थी? तो सिमरावगढ़ थी। मिथिला के कर्नाट शासकों, मिथिला के कर्नाट शासकों की राजधानी कहाँ थी? तो सिमरावगढ़ थी।
हाँ, निम्नलिखित में से किसने बोधगया में महाबोधि वृक्ष को क्षति पहुंचाई थी? तो शशांक ने। शशांक ने बोधगया में महाबोधि वृक्ष को क्षति पहुंचाई थी। बौद्ध धर्म बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए सम्राट अशोक ने श्रीलंका किसको भेजा? तो श्रीलंका महेंद्र को भेजा था, उस, उसका पुत्र महेंद्र था, उसको भेजा था। मलिक इब्राहिम का मकबरा कहाँ है? मलिक इब्राहिम का मकबरा बिहार शरीफ में है। मलिक इब्राहिम के मकबरा बिहार शरीफ में है। शेर शाह सूरी का मकबरा कहाँ है? सासाराम में है। शेर शाह सूरी का मकबरा कहाँ है? सासाराम में है। औरंगजेब के पौत्र राजकुमार अजीम ने, औरंगपुत्र के पौत्र राज, औरंगजेब के पौत्र राजकुमार अजीम ने पटना का नया नाम क्या रखा था? तो अजीमाबाद रख दिया था। पटना का नया नाम क्या रखा था? अजीमाबाद रख दिया था। निम्नलिखित में से किस मुगल शास मुगल सम्राट का राज्याभिषेक पटना में हुआ था? फर्रुखसियर का राज्याभिषेक पटना में हुआ था। किस मुगल सम्राट का राज्याभिषेक पटना में हुआ था? तो फर्रुखसियर का राज्याभिषेक पटना में हुआ था। निम्नलिखित में से किस किस सिलसिले को बिहार में सबसे अधिक लोकप्रियता प्राप्त हुई? तो फिरदौसी को। फिरदौसी को बिहार में अधिक लोकप्रियता प्राप्त हुई। प्रसिद्ध सूफी संत मखदूम सरफुद्दीन यहिया मनेरी का दरगाह कहाँ स्थित है? बिहार शरीफ में है। मखदूम सूफी संत मखदूम सरफुद्दीन यहिया मनेरी का दरगाह कहाँ स्थित है? बिहार शरीफ में स्थित है। गुरु गोविंद सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? पटना में। गुरु गोविंद सिंह का जन्म पटना में हुआ था। निम्नलिखित में से कौन से यूरोपीय व्यापारी बिहार के क्षेत्र में सर्वप्रथम आए? तो सर्वप्रथम बिहार के क्षेत्र में पुर्तगाली आए। भारत में भी सर्वप्रथम पुर्तगाली आए थे और बिहार में भी सर्वप्रथम पुर्तगाली आए थे। इसके बाद है निम्नलिखित में से किस युद्ध के पश्चात ईस्ट इंडिया कंपनी को एक ईस्ट इंडिया कंपनी का बंगाल पर शासन स्थापित हो गया था? तो उसका हो जाए बक्सर का युद्ध। बक्सर के युद्ध के पश्चात ईस्ट इंडिया कंपनी के भारत में प्रभुत्व कायम हो गया। इसके बाद है 1770 ईस्वी में, 1770 ईस्वी में बिहार के लिए गठित लगान परिषद, लगान परिषद का अध्यक्ष कौन था? तो जेम्स अलेक्जेंडर था। जेम्स अलेक्जेंडर बिहार के लिए गठित लगान परिषद का अध्यक्ष। इसके बाद है सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी को कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के आदेश पर वारेन हेस्टिंग्स ने किसको बिहार का राय रायन, बिहार का राय रायन का उपाधि दिया गया था? कल्याण सिंह को बिहार का राय रायन का उपाधि दिया गया था। बंगाल का था सिताब राय। इसके बाद है निम्नलिखित में से किसके द्वारा उन्नीस सौ छः में पृथक बिहार की मांग के समर्थन में एक पुस्तिका, एक पुस्तिका प्रस्तुत की गई थी? तो किसके? तो सच्चिदानंद सिन्हा और महेश नारायण दोनों के द्वारा, दोनों के द्वारा उन्नीस सौ छः ईस्वी में बिहार की मांग के समर्थन में एक पुस्तिका प्रस्तुत की गई थी, सच्चिदानंद सिन्हा और महेश नारायण। इसके बाद है बिहार प्रदेश कांग्रेस कमेटी का प्रथम अध्यक्ष हसन इमाम थे। बिहार प्रदेश कांग्रेस कमेटी का प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो हसन इमाम थे।
पटना पटना में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रारंभ किसने नेतृत्व किसने नेतृत्व किया? तो पीर अली ने, पीर अली ने नेतृत्व किया था पटना में। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में बिहार में विद्रोहियों के सबसे प्रमुख नेता बाबू कुंवर सिंह के पूर्वज कौन थे? तो परमार वंश के थे। किस वंश के थे? तो परमार वंश के थे। चंपारण का नील विद्रोह किस गांव से प्रारंभ हुआ? तो जोकीतिया गांव से, जोकीतिया गांव से प्रारंभ हुआ था। चंपारण के नील विद्रोह किस गांव से प्रारंभ हुआ था? जोकीतिया गांव से प्रारंभ हुआ था। बंगाल के बंगाल के नवाब मीर कासिम ने अपनी राजधानी कहाँ स्थापित किया था? मुंगेर में। मीर कासिम ने मुंगेर में अपनी राजधानी स्थापित की थी। मुंगेर में ही बंदूक फैक्ट्री है। बिहार के प्रथम तुर्क विजेता बख्तियार खिलजी का मकबरा कहाँ है? तो इमादपुर में है। इमादपुर में बख्तियार खिलजी का मकबरा कहाँ है? तो इमादपुर में। बिहार के प्रथम बिहार के प्रथम तुर्क विजेता बख्तियार खिलजी का मकबरा कहाँ स्थित है? इमादपुर में है। इसके बाद है निम्नलिखित में से किस राजधानी का निर्माण बिंबिसार के दरबारी वास्तुकार महागोविंद द्वारा किया गया? तो राजगृह। राजगृह जो राजधानी था, तो मगध का राजधानी था, तो राजगृह का निर्माण बिंबिसार के दरबारी वास्तुकार महागोविंद द्वारा किया गया था राजगृह का निर्माण। इसके बाद है पटना के सादिकपुर परिवार के सदस्यों ने वहाबी आंदोलन के किस नेता को अपना आध्यात्मिक नेता माना? तो इसका है, इसका हो जाए सैयद अहमद बरेलवी, सैयद अहमद बरेलवी को, सैयद अहमद बरेलवी को। इसके बाद है बिहार में खाद्यान्न के भंडारण, खाद्यान्न के भंडारण के लिए गोल घर का निर्माण किस किस स्थान पर हुआ था? पटना में हुआ। पटना में जो गोल घर है वह क्या है? अन्न भंडार है, अन्न का भंडार है। इसमें बिहार एवं बिहार एवं उड़ीसा को मिलाकर बिहार नामक एक नए प्रांत के विधिवत उद्घाटन कब किया गया? तो एक अप्रैल उन्नीस सौ बारह ईस्वी में। मतलब बिहार एवं उड़ीसा को मिलाकर बिहार नामक एक नया प्रांत का विधिवत उद्घाटन किया गया एक अप्रैल उन्नीस सौ बारह ईस्वी को। इसके बाद बिहार होम रूल की स्थापना किसकी अध्यक्षता में हुई? तो मजरुल हक के, मज मजहरुल हक के अध्यक्षता में हुई थी। मुजफ्फरपुर के जिला जज किंग्सफोर्ड की हत्या के प्रयास में उनकी उनकी फिटन यानी सवारी पर बम फेंका गया। बम फेंकने में खुदीराम बोस के साथ किसने दिया था? तो प्रफुल्ला चाकी ने। खुदीराम खुदीराम बोस के साथ कौन थे? तो प्रफुल्ला चाकी थे। राजकुमार शुक्ल ने महात्मा गांधी से चंपारण आने के अनुरोध कांग्रेस के किस अधिवेशन में किया था? तो लखनऊ अधिवेशन में किया था। इसके बाद है महात्मा गांधी के चंपारण सत्याग्रह के कारण बिहार के तत्कालिक उपराज्यपाल एडवर्ड अल, अल्बर्ट एडवर्ड अल्बर्ट गेट ने किसकी अध्यक्षता में एक जांच समिति गठन किया था? तो F G Sly F G Sly की अध्यक्षता में एक जांच समिति का गठन किया गया था।
इसके बाद है असहयोग आंदोलन के समय सदाकत आश्रम में दी मदरलैंड नामक अखबार का प्रकाशन किसने किया था? तो मजरुल हक ने दी मदरलैंड अखबार के नाम, नामक अखबार का प्रकाशन शुरू किया था। इसके बाद है अखिल भारतीय कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में गया में किसकी अध्यक्षता में किया गया था? तो चित्तरंजन दास। मतलब कांग्रेस का जो वार्षिक अधिवेशन उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में हुआ, कहाँ हुआ था? गया में हुआ। और इसकी अध्यक्षता किसने किया था? तो इसका अध्यक्षता चित्तरंजन दास ने किया था। उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में गया में हुआ और चित्तरंजन दास ने अध्यक्षता किया था उसका। बिहार में स्वराज दल का गठन किसकी अध्यक्षता में हुआ? तो नारायण प्रसाद। बिहार में स्वराज दल, बिहार में स्वराज दल स्वराज दल का गठन किसकी अध्यक्षता में किया गया था? नारायण प्रसाद के अध्यक्षता में किया गया था। बिहार के बिहार के किस जेल के कैदियों ने विदेशी वस्त्रों के बहिष्कार के लिए नंगी हड़ताल की थी? तो छपरा के कैदियों ने, छपरा जेल के कैदियों ने नंगी हड़ताल की थी। इसका मुंगेर में शबनम अवज्ञा आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? श्री कृष्ण सिंह ने किया था। मुंगेर में शबनम अवज्ञा आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? श्री कृष्ण सिंह ने किया था। इसके बाद है पटना में स्थापित अनुशीलन समिति की शाखा के संचालन का दायित्व किसे सौंपा गया? तो बंकिम चंद्र चटर्जी। पटना में अनुशीलन समिति के किसे सौंपा गया था? संचालन का दायित्व किसको सौंपा गया था? तो बंकिम चंद्र चटर्जी को सौंपा गया था। उन्नीस सौ चौंतीस में पटना में स्थापित बिहार सोशलिस्ट पार्टी के सचिव कौन थे? तो जयप्रकाश नारायण थे। मतलब बिहार सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना कब हुआ? उन्नीस सौ चौंतीस में हुआ। कहाँ हुआ? पटना में। तो पटना में उन्नीस सौ चौंतीस में स्थापित बिहार सोशलिस्ट पार्टी की सचिव कौन थे? यहाँ सचिव कहा रहा सचिव जयप्रकाश नारायण थे। मुंगेर में उन्नीस सौ बाईस तेईस में शाह मोहम्मद जुबैर की अध्यक्षता में किसान सभा की स्थापना की। कब? उन्नीस सौ बाईस तेईस में। कहाँ? मुंगेर में। कौन थे? मोहम्मद जुबैर की अध्यक्षता में एक किसान सभा की स्थापना की गई। उसका उपाध्यक्ष कौन थे? उपाध्यक्ष श्री कृष्ण थे। अध्यक्ष थे कौन? अब मोहम्मद जुबैर। मोहम्मद जुबैर थे अध्यक्ष और उसका उपाध्यक्ष कौन थे? श्री कृष्ण सिंह थे। सहजानंद सरस्वती ने 4 मार्च 1928 ईस्वी को, 4 मार्च 1928 को बिहार के किस स्थान पर किसान सभा के औपचारिक ढंग से स्थापना किया था? तो बिहटा में, पटना के नज़दीक बिहटा है, बिहटा में किसान सभा का औपचारिक ढंग से स्थापना की थी। इसके बाद है बिहार के पहले भारतीय प्रधानमंत्री, यानी प्रांतीय सरकार का प्रधान को पहले प्रधानमंत्री कहा जाता था, तो कौन थे? तो मोहम्मद यूनुस थे। कौन थे? मोहम्मद यूनुस। बिहार के पहले भारतीय प्रधानमंत्री प्रांतीय सरकार का प्रधान कौन था? तो मोहम्मद यूनुस था।
बिहार सचिवालय गोलीकांड कब हुआ? 11 अगस्त उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी को। बिहार सचिवालय गोलीकांड में मारे गए सात छात्रों में निम्नलिखित में से कौन शामिल नहीं था? तो हरेकृष्ण सिंह नहीं थे, मतलब उमाकांत सिंह थे, रामानंद सिंह थे, देवीपद चौधरी थे और चार और अन्य थे। जयप्रकाश नारायण अपने साथियों के साथ कहाँ का की जेल को दीवार फांद कर भागने में सफल हुआ था? हजारीबाग जेल को फांद कर जयप्रकाश ने भागने में सफल हुआ था। भारत छोड़ो आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान सिवान थाने पर, किस थाने पर? सिवान थाने पर राष्ट्रीय झंडा लहराने के प्रयास में कौन पुलिस की गोलियों का शिकार हो गया? तो फुलेना प्रसाद श्रीवास्तव। फुलेना प्रसाद श्रीवास्तव का गोली को लग, गोली लगा था कब? सिवान थाने पर झंडा फहराने के क्रम में लगा था। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान निम्नलिखित में से किसने अपराधी, किसे अपराधी जिला घोषित किया गया था? तो सारण को अपराधी जिला घोषित किया गया था। इसके बाद है स्वतंत्र भारत के अधीन बिहार का प्रथम राज्यपाल कौन था? तो जय रामदास दौलत राम। जय रामदास दौलत राम बिहार के प्रथम राज्यपाल थे। इसके बाद है अस्सी स्तंभों वाले मौर्यकालीन सभागार या राजमहल का अवशेष कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो कुम्हरार से। कुम्हरार से कहाँ से? अस्सी स्तंभों वाले मौर्यकालीन सभागार या राजमहल का अवशेष कहाँ से प्राप्त हुआ है? कुम्हरार से प्राप्त हुआ है। इसके बाद है निम्नलिखित में से किस स्थान पर प्राप्त अशोक स्तंभ के शीर्ष पर साँढ़ निर्मित है? साँढ़ निर्मित कहाँ है? तो रामपुरवा में। रामपुरवा में अशोक स्तंभ के शीर्ष पर साँढ़ निर्मित है। पटना संग्रहालय की सर्वाधिक चर्चित मूर्ति कौन है? दीदारगंज यक्षिणी। दीदारगंज की यक्षी की मूर्ति, दीदारगंज यक्षिणी की मूर्ति पटना संग्रहालय में सर्वाधिक चर्चित है। इसके बाद है सम्राट अशोक ने सुदामा गुफा, सम्राट अशोक ने सुदामा गुफा निम्नलिखित में से किसके लिए, किसको समर्पित किया था? आजीविकों को, आजीविक संप्रदाय के लोगों को समर्पित कर दिया था। महत्वपूर्ण पुरातात्विक स्थल तथा कवि विद्यापति का जन्म स्थल भिस्पी ग्राम, भिस्पी ग्राम बिहार के जिला में है? तो मधुबनी जिला में भिस्पी ग्राम है जो कि विद्यापति का जन्म स्थल है। मुगल शैली का बिहार में सबसे सुंदर उदाहरण जहांगीर के शासनकाल में, जहांगीर के शासनकाल में बिहार के प्रांतपति इब्राहिम खान काकर, बिहार के प्रांतपति कौन थे? इब्राहिम खान काकर द्वारा निर्मित शाह दौलत का मकबरा कहाँ स्थित है? तो मनेर में। शाह दौलत का मकबरा कहाँ है? मनेर में है। पटना कलम के अंतर्गत निर्मित चित्रकला में सामान्यतः किस विषय का चित्रण हुआ है? तो बिहार का सामान्य जनजीवन। पटना कलम के, के अंतर्गत निर्मित चित्रों के सामान्यतः चित्रों में सामान्यतः किस विषय पर चित्रण किया हुआ है? तो बिहार का सामान्य जनजीवन। इसके बाद है मधुबनी चित्रकला बिहार किस क्षेत्र के लोकप्रिय है? तो मिथिलांचल का है। मधुबनी चित्रकला बिहार के क्षेत्र में लोकप्रिय है तो मिथिलांचल क्षेत्र में। बौद्ध धर्म का महायान शाखा का ग्रंथ प्रज्ञा पारमिता प्रज्ञा प्रज्ञा प्रमिता को किस शैली के चित्रकला के चित्रों के आधार पर बनाया गया है? तो पाल चित्रकला। बिहार के सबसे प्रमुख क्षेत्र, क्षेत्रीय पर्व छठ पूजा में किस देवता की पूजा की जाती है? तो सूर्य देवता की पूजा की जाती है छठ में। बिहार के किस जिले में सौराष्ट्र मेला आयोजित किया जाता है? बिहार के किस जिले में? तो मधुबनी जिले में सौराष्ट्र मेले का आयोजन किया जाता है। कहाँ? मधुबनी में सौराष्ट्र मेले का आयोजन किया जाता है। इसके बाद है अगला क्वेश्चन है, बांका जिले के मंदार पर्वत के नीचे किस मेले का आयोजन किया जाता है? बां-, बांका जिला के मंदार पर्वत के नीचे किस जिले, किस मेले का आयोजन किया जाता है? बौंसी मेला, बौंसी मेला का आयोजन किया जाता है। खुदा बख्श लाइब्रेरी, खुदा बख्श लाइब्रेरी किस शहर में स्थित है? पटना में है। खुदा बख्श लाइब्रेरी किस शहर में है? पटना में है। इसके बाद है विश्व प्रसिद्ध हरिहर पशु मेला, हरिहर नाथ पशु मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? तो सोनपुर में किया जाता है। इसके बाद है उदंतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना किसने किया? गोपाल ने किया था। उदंतपुरी विश्वविद्यालय, उदंतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना किसने किया? गोपाल ने किया था। नग, नाचारी राग का सृजन, नाचारी राग का सृजन बिहार की, बिहार में किसने किया था? महाकवि विद्यापति ने नाचारी राग का सृजन किया था। महाराजा नवल किशोर सिंह ने, महाराजा नवल किशोर सिंह ने किस राग की रचना की थी? तो फाग राग, फाग की रचना की थी नवल किशोर सिंह ने। इसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा नाम पटना का नहीं रहा? तो पटना का कुसुमपुर नाम था ही, पुष्प पुष्पपुरी नाम था ही, अजीमाबाद नाम था ही, पालनपुर नहीं, नाम नहीं था, पालनपुर नाम नहीं था पटना का। लौंडा नृत्य बिहार के जिले में अधिक प्रचलित है? भोजपुर में। लौंडा नृत्य बिहार के जिले में अधिक प्रचलित है तो भोजपुर में अधिक प्रचलित है। किस राजभाषा विभाग द्वारा बिहार की, बिहार राजभाषा विभाग द्वारा भिखारी ठाकुर स्मृति पुरस्कार, भिखारी ठाकुर स्मृति पुरस्कार किस क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है? तो रंगमंच एवं लोक कला के लिए। भिखारी ठाकुर स्मृति पुरस्कार दिया जाता है किसमें? रंगमंच एवं लोक कला के क्षेत्र में दिया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा बिहार के पारिवारिक उत्सवों से जुड़ा एक लोक नाट्य है? तो डोमकच जो होता है वो पारिवारिक उत्सवों से संबंधित है। और इसके बाद है निम्नलिखित में से बिहार राज्य की भौगोलिक स्थिति क्या है? तो बिहार राज्य की भौगोलिक स्थिति है चौबीस मिनट, चौबीस डिग्री बीस मिनट दस सेकेंड से सत्ताईस डिग्री इकतीस मिनट पंद्रह सेकेंड उत्तरी अक्षांश तथा तिरासी डिग्री उन्नीस मिनट पचास सेकेंड से अट्ठासी डिग्री सत्रह मिनट चालीस सेकेंड पूर्वी देशांतर के बीच है। बिहार का क्षेत्रफल कितना है? तो बिहार का क्षेत्रफल चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है।
बिहार के बिहार के उत्तर से दक्षिण तक अधिकतम लंबाई कितना है? तो उत्तर से दक्षिण 345 किलोमीटर है। उत्तर से दक्षिण कितना है? 345 किलोमीटर है। क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का देश में कौन सा स्थान है? तो बारहवां स्थान है। उत्तरी बिहार का मैदान निम्नलिखित में से किस काल से संबंधित है? चतुर्थ कल्प से संबंधित है। चतुर्थ कल्प से संबंधित है। इसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा उप विभाग कौन सा उप विभाग बिहार और नेपाल के बीच सीमा बनाती है? सोमेश्वर श्रेणी। सोमेश्वर श्रेणी कौन बिहार और नेपाल के बीच सीमा बनाती है? सोमेश्वर श्रेणी। दक्षिण बिहार के मैदान में निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ी स्थित नहीं है? तो दक्षिण बिहार में सोमेश्वर की पहाड़ी नहीं, सोमेश्वर की पहाड़ी उत्तर उत्तर और पश्चिम भाग में है। और दक्षिण बिहार में कौन? राजगीर की पहाड़ी दक्षिण बिहार में है, बराबर की पहाड़ी दक्षिण बिहार में है और गिरियक की पहाड़ी दक्षिण बिहार में है। दियारा प्रदेश या भूमि, दियारा प्रदेश या भूमि का संबंध किससे है? तो बाढ़ क्षेत्र की विशेष आकृति के लिए से संबंधित है दियारा क्षेत्र। बिहार की जलवायु कैसी है? तो मानसूनी है। बिहार की जलवायु कैसी है? मानसूनी है। कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार बिहार के अधिकांश भाग किस वर्ग में के अंतर्गत आता है? सी डब्ल्यू जी तथा ए डब्ल्यू के अंतर्गत आता है। सी डब्ल्यू जी तथा ए डब्ल्यू के अंतर्गत आता है। बिहार में मानसून कब आता है? एक जून के मध्य, मतलब जून के मध्य में आता है, जून के मध्य में आ जाता है। बिहार में मानसून कब आता है? तो जून के मध्य में आ जाता है। बिहार में सर्वाधिक वर्षा किस जिले में होता है? तो किशनगंज में भी, बिहार किशनगंज जिला में सबसे ज़्यादा वर्ष होता है। इसके बाद बिहार के किस जिले में सबसे कम, बिहार के किस जिले में सबसे गर्म स्थल है? तो गया जिला। गया जिला जो है बिहार के किस जिले में सबसे गर्म स्थान है? तो गया जिला में है। इसके बाद है पूर्णिया और सहरसा जिले के कोसी क्षेत्र में मुख्यतः कौन सी मिट्टी पाई जाती है? खादर मिट्टी पाई जाती है। पूर्णिया और कोसी क्षेत्र में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? तो खादर मिट्टी पाई जाती है। निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी बिहार में गंगा के उत्तरी मैदान में पाई जाती है? बालसुंदरी मिट्टी। गंगा के उत्तरी मैदान में पाई जाती है बालसुंदरी मिट्टी। इसके बाद है बिहार के दक्षिणी गंगा के मैदान में निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी पाई जाती है? तो करैल कैवाल मिट्टी पाई जाती है। दक्षिण मैदान में बिहार के दक, बिहार बिहार के दक्षिणी गंगा के मैदान में निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी पाई जाती है? तो करैल कैवाल मिट्टी पाई जाती है। इसके बाद बिहार में बिहार में गंगा नदी में निम्नलिखित में से कौन सी नदी दक्षिण दिशा से नहीं मिलती है? तो महानंदा, यह उत्तर दिशा से मिलती है। बाकी कर्मनाशा दक्षिण गंगा में दक्षिण दिशा से मिलती है, फल्गु भी दक्षिण दिशा से मिलती है और पुनपुन भी दक्षिण दिशा से मिलती है, लेकिन महानंदा जो है उत्तरी दिशा से मिलती है। तो महानंदा हो जाएगा। निम्नलिखित में से सुमेलित कीजिए।
सुमेलित करना है। सरयू नदी कहाँ से निकलता है? सरयू नदी है तो सरयू नदी नामपा नेपाल से निकलता है। गंडक मानव मानगमोट व कुतांग से निकलता है। सोन अमरकंटक के पहाड़ी से निकलता है। कोसी है गोसाई धाम से निकलती है। इसके बाद है निम्नलिखित में से किस नदी को बिहार का शोक कहते हैं? तो कोसी को बिहार का शोक कहा जाता है। बिहार में पुनपुन नदी उत्तर पूर्वी दिशा में बहते हुए किस स्थान पर गंगा नदी मिल जाती है? तो फतुहा के निकट गंगा में पुनपुन नदी मिलती है। फतुहा फतुहा के निकट पुनपुन पुनपुन नदी गंगा में मिल जाती है। इसके बाद ककोला जलप्रपात किस जिले में स्थित है? नवादा में है। ककोला जलप्रपात किस जिले में है? ककोला जलप्रपात किस जिले में है? नवादा में है। इसके निम्नलिखित में से कौन सा जलकुंड बिहार के मुंगेर जिले में स्थित है? ब्रह्मकुंड जो है, ब्रह्मकुंड है जो मुंगेर जिले, बिहार के मुंगेर जिले में स्थित है। बिहार में सिंचाई का सबसे प्रमुख साधन क्या है? नलकूप है। नल जिसको बोर्डिंग कहते हैं, गांव में जिसको बोर्डिंग कहा जाता है वही नलकूप है। बिहार में सबसे प्राचीन नहर कौन सी है? तो सोन नहर। बिहार की सबसे प्राचीन नहर कौन सी है? सोन नहर है। बिहार की सबसे प्राचीन नहर कौन सी है? सोन नहर है। इसके बाद है निम्नलिखित को सुमेलित करें, तो सुमेलित करने वाला है उसमें है बिहार के किस क्षेत्र में आहर या पाइन द्वारा सिंचाई की जाती है, जिसको गांव में पॉइन कहा जाता है? तो गया में, नवादा में और जमुई में जो होता है आहर या पाइन के द्वारा सिंचाई की जाती है। इसके बाद है निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किस प्रकार के वन बिहार में नहीं पाए जाते हैं? तो सदाबहार वन नहीं पाए जाते, बाकी जो अर्ध अर्धवर्णपाती वन, तराई वन तथा शुष्क वनपाती वन सब पाया जाता है बिहार में। बिहार के किस जिले को में कांवर झील पक्षी अभयारण्य, कांवर झील पक्षी अभयारण्य कहाँ है? तो बेगूसराय में है। बेगूसराय में कांवर झील पक्षी अभयारण्य स्थित है। इसके बाद सुमेलित करना है। सुमेलित करने वाला है क्या कि भीम बांध। भीम बांध कहाँ है? तो मुंगेर में। भीम बांध कहाँ है? मुंगेर में है। इसके बाद राजगीर, राजगीर कहाँ है? तो राजगीर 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 में है, राजगीर है, राजगीर में ही है। वाल्मीकि नगर पश्चिमी चंपारण, वाल्मीकि नगर पश्चिम चंपारण और गौतम बुद्ध का संबंधित है, गया से संबंधित है। इसके बाद है बिहार में सर्वाधिक क्षेत्र में बोई जाने वाली फसल कौन है? चावल। बिहार में सबसे ज़्यादा चावल को बोया जाता है। बिहार में मक्का की खेती के लिए सर्वोत्तम मिट्टी कौन है? बलसुंदरी मिट्टी। बालसुंदरी मिट्टी मक्का की खेती के लिए बिहार में सबसे उपयुक्त है। जौ उत्पादन की दृष्टि से बिहार का देश में कौन सा स्थान है? तो दूसरा स्थान है। जौ उत्पादन की दृष्टि से बिहार में कौन सा स्थान है बिहार का? तो दूसरा स्थान है। निम्नलिखित में से किस फसल के उत्पादन में बिहार का स्थान देश में पहला है? मड़ुआ के उत्पादन बिहार में देश में पहला स्थान है। इसके बाद आलू उत्पादन की दृष्टि से बिहार में, बिहार के कौन सा क्षेत्र भारत में प्रसिद्ध है? आलू उत्पादन के दृष्टि से, आलू उत्पादन की दृष्टि से बिहार, बिहार शरीफ जो है प्रसिद्ध है। बिहार में जूट सर्वाधिक किस जिले में पैदा की जाती है? तो पूर्णिया में। बिहार में जूट जो है पूर्णिया में सर्वाधिक पैदा की जाती है। बिहार में चीनी उद्योग, बिहार में चीनी उद्योग की स्थापना कब की गई थी? तो उन्नीस सौ चार ईस्वी में की थी, की गई थी। इसके बाद है सूती वस्त्र उद्योग बिहार में कहाँ प्रमुखता से केंद्रित है? बिहार शरीफ, फुलवारी शरीफ में। सूती वस्त्र उद्योग बिहार में कहाँ प्रमुखता से केंद्रित है? तो फुलवारी शरीफ में है सूती वस्त्र उद्योग है फुलवारी। बिहार में रेशमी वस्त्रों का उत्पादन मुख्यतः कहाँ से किया जाता है? तो भागलपुर से किया जाता है। रेशमी वस्त्रों का मुख्य उत्पादन बिहार में भागलपुर से किया जाता है। इसके बाद बिहार में तंबाकू एवं बीड़ी पत्ता उद्योग के प्रमुख केंद्र दिलावरपुर किस जिले में है? तो मुंगेर में है। दिलावरपुर किसके लिए प्रसिद्ध है? तो तंबाकू तथा बीड़ी पत्ता उद्योग के लिए प्रमुख है। तो दिलावरपुर यह कहाँ किस जिला में? तो मुंगेर में है। इसके बाद है बिहार में, बिहार में कालीन एवं गलीचा निर्माण के लिए प्रसिद्ध है कौन? ओबरा। ओबरा जो है कालीन और गलीचा विभाग के लिए प्रसिद्ध है। इसके बिहार में, बिहार में माल ढुलाई डब्बे तैयार करने के लिए भारत वैगन एवं इंजीनियरिंग लिमिटेड, भारत वैगन एवं इंजीनियरिंग लिमिटेड की स्थापना कब की गई, कहाँ की गई थी? तो मोकामा में किया गया था। कहाँ किया गया था? मोकामा में किया था। भारत सरकार के प्रबंधन, प्रबंध में बिहार के किस स्थान पर तेल शोधन कारखाने की स्थापना की गई? ब्राउन। बिहार में तेल शोधन कारखाने कहाँ है? तो बरौनी में है। बिहार के किस जिले में सोने के नवीनतम भंडार का पता चला है? मुंगेर में। मुंगेर में। बिहार के जिले में सोने का नवीनतम भंडार का पता चला तो मुंगेर में। Bihar, Bihar state scooters limited, Bihar state scooters limited राज्य में कहाँ स्थित है? तो फतुहा में है। फतुहा में है बिहार स्टेट स्कूटर लिमिटेड। इसके बाद है मिलान चिन्ह है सिगरेट उद्योग। सिगरेट उद्योग कहाँ है? तो सिगरेट उद्योग है दिलावरपुर में, जो मुंगेर में है। मुंगेर में सिगरेट कहाँ है? मुंगेर में। इसके बाद जूट उद्योग कहाँ है? जूट उद्योग जो है आ, कटिहार में है। जीट जूट उद्योग कटिहार में है। इसके बाद है आ, कागज उद्योग। कागज उद्योग जो है डालमिया नगर में है। कागज उद्योग कहाँ है? डालमिया नगर में है। और रेशमी वस्त्र उद्योग है नाथ नगर है। नाथ नगर में रेशमी वस्त्र उद्योग कहाँ है? नाथ नगर में है।
उसके बाद है बिहार में प्रथम रेल मार्ग का निर्माण कब किया हुआ था? तो 1860 से बासठ के बीच हुआ था। बिहार में प्रथम रेल मार्ग का निर्माण शुरू हुआ था कहाँ? अठारह सौ साठ से बासठ में। रेल परिवहन की दृष्टि से बिहार का देश में कौन सा स्थान है? तो पांचवा स्थान है। रेल परिवहन की दृष्टि से पांचवा स्थान है बिहार में। इसके बाद है हाल ही में, हाल ही में बनाया गया रेल क्षेत्र पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? तो हाजीपुर में। पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? तो हाजीपुर में है। इसके बाद निम्नलिखित में कौन सा grand, grand chord railway line है? तो आसनसोल, आसनसोल, धनबाद, सासाराम, मुगलसराय कौन है? Grand chord, chord grand chord railway line है। बिहार राज्य की प्रथम रेलवे, प्रथम रेलवे का नाम क्या था? तो East India railway, East India railway. Bihar राज्य के प्रथम रेलवे का नाम था ईस्ट इंडिया, इसके हो गया, ईस्ट इंडिया रेलवे था। इसके बाद है उच्च स्तरीय, उच्च स्तरीय विक्रमशिला सेतु का निर्माण गंगा नदी पर बिहार के किस जिले में किया गया? तो भागलपुर में किया गया। नेपाल जाने के लिए बिहार के किस हवाई अड्डे का सर्वाधिक प्रयोग होता है? तो रक्सौल हवाई अड्डे का प्रयोग होता है नेपाल जाने के लिए। 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार में कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत साक्षर है? इकसठ दशमलव आठ प्रतिशत जनसंख्या जो है बिहार का साक्षर में आता है। साक्षरता की दृष्टि से भारत के राज्यों एवं केंद्रशासित प्रदेशों में बिहार के कौन सा स्थान है? तो बस पैंतीसवां के पैंतीसवां स्थान सबसे लास्ट है। बिहार में सबसे कम साक्षरता दर किस जिले में है? पूर्णिया में। बिहार के जो पूर्णिया जिला है वहाँ सबसे कम साक्षरता है। बिहार में जयप्रकाश नारायण विश्वविद्यालय कहाँ है? छपरा में है। बिहार में जयप्रकाश नारायण विश्वविद्यालय कहाँ है? तो छपरा में है। बिहार, बिहार में राजेंद्र कृषि विश्वविद्यालय कहाँ है? पूसा में। बिहार में राजेंद्र कृषि विश्वविद्यालय कहाँ है? पूसा में है। बिहार का सबसे पुराना मेडिकल कॉलेज है पटना मेडिकल कॉलेज। बिहार का सबसे पुराना medical college Patna medical college है। बिहार राष्ट्रभाषा परिषद की स्थापना किस वर्ष की गई? उन्नीस सौ पचास ईस्वी में। बिहार राष्ट्रभाषा परिषद की स्थापना उन्नीस सौ पचास ईस्वी में की गई। बिहार की राजभाषा हिंदी है। उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में किस भाषा को राज्य का दूसरी भाषा दर्जा दिया गया? उर्दू को। उन्नीस सौ चौरासी में उर्दू को भी बिहार की राजभाषा बनाया गया। इसके बाद है मग मगधी भाषा का प्रथम कवि किसे माना जाता है? तो ईशान को। मगधी भाषा का प्रथम कवि प्रथम कवि किसे माना जाता है? ईशान को माना जाता है। मगधी भाषा महाकाव्य गौतम के रचयिता कौन है? तो योगेश्वर सिंह योगेश। मगधी भाषा महाकाव्य, उसका महाकाव्य का नाम है गौतम। मगधी भाषा महाकाव्य है, उसका नाम है गौतम। उसका रचयिता कौन है? तो योगेश्वर सिंह योगेश। योगेश्वर सिंह योगेश उसका रचयिता है।
भोजपुरी भाषा में के लोकप्रिय साहित्य फिरंगिया के रचयिता कौन है? मनोरंजन जी, मनोरंजन जी है। इसके बाद मैथिली भाषा के सबसे प्रमुख कवि माने जाते हैं विद्यापति। मैथिली भाषा के सबसे प्रमुख कवि माने जाते हैं विद्यापति। निम्नलिखित में से कौन सी रचना राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर की नहीं है? तो बरोहिया नहीं है, मतलब प्राण भंग है रामधारी सिंह दिनकर का, उर्वशी है रामधारी सिंह दिनकर, हुंकार है रामधारी सिंह दिनकर का। इसके बाद है प्रसिद्ध आंचलिक उपन्यास मैला आंचल की रचना किसने किया था? फणीश्वर नाथ रेणु ने मैला आंचल की रचना किया था। अंग्रेजी कविता शैली सोनेट का सर्वप्रथम प्रयोग उर्दू में किस बिहारी ने किया था? तो अजीमुद्दीन अहमद ने। सोनेट, सोनेट का सर्वप्रथम प्रयोग उर्दू में किस बिहारी ने, ने किया था? तो अजीमुद्दीन अहमद ने किया था। बिहार के पहले अंग्रेजी अखबार दी बिहार हेराल्ड, बिहार के पहले अंग्रेजी अखबार कौन थे? पहले अंग्रेजी अखबार दी बिहार हेराल्ड का अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में किसके द्वारा प्रकाशन आरंभ किया गया था? गुरु प्रसाद सेन के द्वारा, गुरु प्रसाद सेन के द्वारा शुरू किया गया था। इसके बाद है अंग्रेजी अखबार दी बिहारी के स्थान पर 15 जुलाई अठारह उन्नीस सौ अट्ठारह ईस्वी किस अंग्रेजी अखबार का प्रारंभ हो जाता है? प्रकाशन प्रारंभ होता है the search light का प्रकाशन शुरू हो जाता है। इसके बाद हिंदुस्तान टाइम्स के, के पटना संस्करण की शुरुआत उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में किस पुराने अंग्रेजी दैनिक के स्थान पर की गई? तो the search light के स्थान पर कहीं पटना हिंदुस्तान टाइम्स के पटना संस्करण की शुरुआत किया गया था, किसके? The search light के स्थान पर ही। बिहार का पहला, बिहार का पहला हिंदी समाचार पत्र अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में पटना से प्रकाशित हुआ। उसका नाम क्या था? तो उसका नाम था बिहार बंधु नाम था। साहित्यिक पत्रिका किरण, साहित्यिक पत्रिका किरण का प्रकाशन उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में कहाँ से शुरू किया गया था? दरभंगा से शुरू किया गया था। इसके बिहार में प्रकाशित, बिहार से प्रकाशित हिंदी मासिक पत्रिका बालक किस नगर से प्रारंभ होता है? पटना से। इसके बिहार, बिहार से प्रकाशित जागो बहन, जागो बहन नामक त्रैमासिक पत्रिका की संरक्षिका कौन है? वो राबड़ी देवी है। ये बिहार में सर्वप्रथम किस बैंक की स्थापना हुई थी? इलाहाबाद बैंक की स्थापना बिहार में हुई थी। बिहार में सर्वप्रथम किस बैंक की स्थापना हुई थी? तो इलाहाबाद बैंक की स्थापना बिहार में सर्वप्रथम हुई थी। बंगाल तथा उड़ीसा से पूर्णतः पृथक करके बिहार को एक स्वतंत्र इकाई कब बनाया गया था? उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में। बंगाल तथा उड़ीसा से पूर्णतः पृथक करके बिहार को एक स्वतंत्र इकाई कब बनाया गया था? उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में बनाया गया था। बिहार विधानसभा के कुल सदस्य, बिहार विधानसभा में कुल सदस्यों की संख्या कितनी है? दो सौ तैंतालीस है। बिहार में पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ था? उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में। बिहार में पहली बार राष्ट्रपति शासन लागू कब हुआ था? उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में।
सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश बनने वाले बिहार के प्रथम न्यायाधीश कौन थे? तो भुवनेश्वर प्रसाद सिन्हा। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश बनने वाले बिहार के प्रथम न्यायाधीश कौन थे? भुवनेश्वर प्रसाद सिन्हा थे। तो अब अविभाजित बिहार में कुल कितने जिले को संगठित करके नए राज्य झारखंड को 15 नवंबर 2000 को गठित किया गया था? तो उस समय 18 जिला को मिलाकर के झारखंड राज्य का निर्माण किया गया था। बिहार के किस प्रमंडल का मुख्यालय मुजफ्फरपुर है? तो तिरहुत प्रमंडल, तिरहुत प्रमंडल का मुख्यालय मुजफ्फरपुर में है, तिरहुत प्रमंडल। इसके बाद बिहार पंचायत समिति एवं जिला परिषद अधिनियम बिहार के किस तिथि से लागू किया गया? बिहार में किस तिथि से लागू किया गया? दो अक्टूबर उन्नीस सौ तिरसठ से लागू किया गया था। देश को देश को स्वतंत्रता मिलने के समय बिहार के मुख्यमंत्री कौन थे? श्री कृष्ण सिंह। जब देश स्वतंत्र हुआ उस समय बिहार के मुख्यमंत्री कौन थे? श्री कृष्ण सिंह। बिहार की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन है? तो राबड़ी देवी। बिहार की पहली महिला मुख्यमंत्री राबड़ी देवी। बिहार के प्रथम मुस्लिम राज्यपाल जाकिर हुसैन। बिहार के प्रथम मुस्लिम राज्यपाल जाकिर हुसैन थे। इसके बिहार में बिहार में यादव भूमि स्वामियों की सेना को क्या कहा जाता है? क्या नाम है? तो लोरिक सेना कहा जाता है। बिहार में यादव भूस्वामियों की सेना का नाम क्या है? तो लोरिक सेना उसका नाम है। जनगणना 2011 के अनुसार बिहार की कुल जनसंख्या कितनी है? तो दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हजार चार सौ बावन है। दस करोड़ चालीस चालीस लाख निन्यानवे हजार चार सौ बावन है बिहार की कुल जनसंख्या 2011 के जनगणना के अनुसार। जनसंख्या के दृष्टि से बिहार का देश में कौन सा स्थान है? तीसरा स्थान है। देश में, पूरे देश में तीसरा स्थान है। बिहार में 2001 से 2011 के दौरान जनसंख्या वृद्धि कितनी थी? तो जो पच्चीस दशमलव चार प्रतिशत जनसंख्या वृद्धि हुई। इसके बाद है जनगणना 2011 के अनुसार बिहार में ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत है अट्ठासी दशमलव सात प्रतिशत लोग ग्राम गाँव में रहते हैं। इसके बाद है जनगणना 2011 के अनुसार में बिहार राज्य के नगरीय जनसंख्या कितना है? तो ग्यारह दशमलव तीन प्रतिशत, ग्यारह दशमलव तीन में, यानी शहरी में टोटल सौ में से शहरी घटा देंगे तो ग्रामीण होगा और ग्रामीण घटा देंगे तो शहरी आ जाएगा। इसके बाद जनगणना जनगणना दो हज़ार ग्यारह, जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार बिहार बिहार राज्य का लिंगानुपात नौ सौ अठारह है। बिहार राज्य का लिंगानुपात कितना है? नौ सौ अठारह है। जनसंख्या की दृष्टि से बिहार का सबसे छोटा जिला शेखपुरा है। जनसंख्या की दृष्टि से बिहार का सबसे छोटा जिला कौन है? शेखपुरा है। बिहार का सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला कौन है? मुंगेर है। बिहार में सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला कौन है? मुंगेर है। बिहार में सबसे अधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन है? तो गोपालगंज है।
गोपालगंज है। गोपालगंज जो है बिहार में सबसे अधिक लिंगानुपात वाला जिला है। बिहार में न्यूनतम महिला साक्षरता वाला जिला, बिहार में न्यूनतम महिला साक्षरता वाला जिला कौन है? तो सहरसा है। न्यूनतम महिला साक्षरता वाला जिला सहरसा है। बिहार में सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला है कैमूर भभुआ, कैमूर जिसको भभुआ कहते हैं, सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला है। जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से शिवहर जिले को बिहार में कौन सा स्थान प्राप्त है? पहला स्थान है। जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से शिवहर का पहला स्थान है बिहार में। निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से किस जिले में महिलाओं की संख्या पुरुषों की संख्या में अधिक है? गोपालगंज में। गोपालगंज में महिलाओं की संख्या जो है पुरुषों की संख्या से अधिक है। जन जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार बिहार की महिला साक्षरता क्या है? बिहार महिला साक्षरता इक्यावन दशमलव पाँच प्रतिशत यानी साढ़े इक्यावन प्रतिशत है। बिहार राज्य में वहाँ के कुल जनसंख्या के कितने प्रतिशत लोग अनुसूचित जातियों के हैं? तो पंद्रह दशमलव नौ प्रतिशत जो है अनुसूचित जातियों के हैं। बिहार में के बौद्ध स्थलों के विकास के लिए किस देश के द्वारा ओवर कहती है ओवरसीज इकोनॉमिक कोऑपरेशन फंड से 125 करोड़ रुपए की आर्थिक सहायता दी गई? तो जापान से दी गई थी। के बाद है समस्तीपुर मुजफ्फरपुर रेलखंड पर सोनपुर रेल मंडल के किस रेलवे स्टेशन का नामकरण बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर के नाम पर कर्पूरी ग्राम रेलवे स्टेशन किया गया? तो पितौझिया का, पितौझिया का नाम कर्पूरी ग्राम रेलवे स्टेशन नाम दिया गया था पितौझिया को। भारत रत्न से सम्मानित निम्नलिखित विभूतियों में से कौन बिहार राज्य से संबंधित नहीं थे? तो थे कौन कौन बिहार राज्य से? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बिहार से संबंधित थे, डॉक्टर जाकिर हुसैन बिहार से थे, जयप्रकाश नारायण बिहार से थे, लेकिन जे आर डी टाटा बिहार से नहीं थे, जे आर डी टाटा बिहार से नहीं थे। इसके बाद पायलट फसल बीमा योजना के अंतर्गत शामिल निम्नलिखित जिलों में कौन सा जिला बिहार राज्य के अंतर्गत नहीं पड़ता है? तो पलामू, बाकी सीतामढ़ी, मधुबनी और खगड़िया बिहार में ही पड़ते हैं। निम्नलिखित में से किस जिले के स्थान पर निर्यात संवर्धन औद्योगिक पार्क की स्थापना की गई है? तो की गई है वो अब हाजीपुर, हाजीपुर में। भारत के, भारत के मानक समय और पटना के स्थानीय समय में लगभग कितने समय का अंतर है? पंद्रह मिनट का अंतर है। भारत के मानक समय और पटना के स्थानीय समय में लगभग कितने का अंतर है? तो पंद्रह मिनट का अंतर है। वाल्मीकि बाघ, वाल्मीकि बाघ संरक्षित क्षेत्र बिहार के किस जिले में है? पश्चिमी चंपारण में है। निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से किस राष्ट्रीय राजमार्ग की लंबाई बिहार में सबसे कम है? तो राष्ट्रीय राजमार्ग निन्यानवे जो है बिहार में सबसे कम है इसका।
बिहार में महावीर कैंसर संस्थान कहाँ है? फुलवारी शरीफ में है, पटना में फुलवारी शरीफ में है। बिहार के पृथक झारखंड राज्य कब अस्तित्व में आया था? पंद्रह नवंबर 2000 को झारखंड राज्य अस्तित्व में आया था। निम्नलिखित में से किस राज्य में सर्वप्रथम अल्पसंख्यक आयोग को वैधानिक अधिकार प्रदान किया गया था? तो बिहार में। इसके बाद बिहार में सर्वाधिक नगर पालिका की स्थापना किस नगर में हुई है? तो आरा में। बिहार में सर्वप्रथम, बिहार में सर्वप्रथम नगर पालिका की स्थापना कहाँ की गई थी? तो आरा में की गई थी। इसके बाद है संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार बिहार में द्विसदनात्मक विधानमंडल की व्यवस्था किया गया है? तो अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में। बिहार में कुल कितने लोकसभा क्षेत्र है? चालीस लोकसभा क्षेत्र है बिहार में। बिहार में कुल चालीस लोकसभा क्षेत्र है। महेश खुंट पंसलवा सहरसा मार्ग पर डुमरी घाट सेतु, बीपी मंडल सेतु का निर्माण किस नदी पर किया गया है? तो कोसी नदी पर किया गया है। इसके बाद है बिहार में दरोगा प्रसाद राय, दरोगा प्रसाद राय सेतु का निर्माण किस नदी पर किया गया है? तो गंडक नदी पर किया गया है, गंडक नदी पर किया गया। बिहार, बिहार में लीची अनुसंधान केंद्र कहाँ है? तो लीची मुशहरी, मुजफ्फरपुर के मुशहरी में है लीची अनुसंधान केंद्र है। मुजफ्फरपुर के मुशहरी में लीची अनुसंधान केंद्र है। बिहार में मक्का अनुसंधान अनुसंधान केंद्र कहाँ है? तो बेगूसराय में है। मक्का अनुसंधान केंद्र बिहार में बेगूसराय में है। दलहन अनुसंधान केंद्र, दलहन अनुसंधान केंद्र बिहार के किस जिले में स्थित है? मोकामा में। मोकामा में दलहन अनुसंधान केंद्र स्थित है। बिहार के किस स्थान पर बोरोबुदुर के बौद्ध स्तूप से भी एक फीट ऊंचा एक विशाल बौद्ध स्तूप का प्राप्त हुआ है? केसरिया से प्राप्त हुआ है। केसरिया प्रखंड बिहार के किस जिले में स्थित है? पूर्वी चंपारण में केसरिया स्थित है। मखाना का व्यावसायिक स्तर पर उत्पादन करने वाला देश का एकमात्र राज्य कौन है? तो बिहार है। निम्नलिखित में से बिहार की किस चित्रकला पर भारत सरकार ने डाक टिकट जारी किया है? तो मधुबनी चित्रकला पर भारत सरकार ने डाक टिकट जारी किया था। लोकनारायण जयप्रकाश नारायण का जन्म कहाँ हुआ? सिताब दियारा में हुआ था। निम्नलिखित में से कौन सी बिजली परियोजना बिहार सरकार के अधीन नहीं है? तो है कौन सा? तो बरौनी ताप बिजली बिहार सरकार के अंतर्गत, मुजफ्फरपुर ताप बिजली घर बिहार सरकार के अंतर्गत है, स्वर्ण रेखा पन बिजली घर बिहार सरकार के अंतर्गत है, लेकिन कहलगांव सुपर ताप बिजली बिहार सरकार के अंतर्गत नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा स्थान भगवान महावीर का निर्माण स्थल है, निर्वाण स्थल है? तो पावापुरी है, भगवान महावीर से संबंधित है जिसका निर्वाण स्थान है। सूफी संत हजरत मखदूम शाह की दरगाह कहाँ स्थित है? मनेर में है, मनेर में है। इसके बाद है भीम बांध गर्म जल कुंड किस जिले में है? मुंगेर में है। भीम बांध गर्म जल कुंड किस जिले में है? मुंगेर में है। बिहार के सुप्रसिद्ध संत मखदूम साहब के पत्रों का संकलन किस नाम से प्रसिद्ध है? मखदूम साहब के पत्रों का संकलन किस नाम से प्रसिद्ध है?
वह मकतू, मकतूबात सदी के है, मकतूबात सदी में है। बिहार का अंतिम अफगान सुल्तान कौन थे? दाऊद खां करारानी। बिहार का अंतिम अफगान सुल्तान कौन था? तो दाऊद खां करारानी था। इसके बाद है अठारहवीं शताब्दी में बिहार के किस, बिहार किस उद्योग का चर्चित केंद्र था? शोरा उद्योग का चर्चित केंद्र था बिहार। गया में गया में विष्णुपद मंदिर का निर्माण सत्रह सौ सतासी ईस्वी में किसने किया था? रानी अहिल्याबाई ने किया था। गया में विष्णुपद मंदिर का निर्माण सत्रह सौ सतासी ईस्वी में रानी अहिल्याबाई ने किया था। पटना में गोल घर का निर्माण, पटना में गोल घर का निर्माण किस गवर्नर जनरल के समय में हुआ था? लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय में हुआ था। बिहार के सुप्रसिद्ध बहावी नेता निम्नलिखित में से किसे आजीवक करा, आजीवन कारावास की सजा मिली? किसे? अहमदुल्ला को। अहमदुल्ला को आजीवन कारावास की सजा मिली थी। कुंवर सिंह द्वारा अंग्रेज, अंग्रेजों पर अंग्रेजों पर सबसे बड़ी विजय पाने वाले दिन को बिहार में कुंवर सिंह दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह विजय दिवस कब मिली? तेईस अप्रैल नौ सौ अठारह सौ अंठावन, तेईस अप्रैल वह दिन है अठारह सौ अंठावन को। इसके बाद है मिलान करना है। मिलान में क्या है, इसको आ, मिलान में है इत्सिंग। इत्सिंग कहाँ का था? चीन के से था, आया था। इसके बाद है इत्सिंग चीन से आया था। इसके बाद पीटर मुंडी, पीटर मुंडी आया था इंग्लैंड से आया था। पीटर मुंडी इंग्लैंड से आया था। इसके बाद मोहम्मद सदीक, मोहम्मद सदीक ईरान से आया था। मैनरिक हॉलैंड से आया था। इसके बाद है बिहार आने वाले निम्नलिखित, बिहार आने वाले लिखित चर्चित विदेशी यात्रियों में सबसे पहला कौन है? मेगास्थनीज है। मेगास्थनीज जिसने इंडिका नामक पुस्तक को लिखा था। गौतम बुद्ध के काल में किस नगर की न, की राजनर्तकी आम्रपाली थी? तो वैशाली की। वैशाली की राजनर्तकी कौन थी? तो आम्रपाली थी। बिहार सरकार द्वारा प्रतिबंधित क्रांतिकारी पुस्तक देश देशीर कथा, देशीर कथा है। देशीर कथा का लेखक कौन है? सखाराम गणेश देवस्कर। बिहार सरकार द्वारा प्रतिबंधित क्रांतिकारी पुस्तक देशेर कथा का लेखक कौन है? तो सखाराम गणेश देवस्कर है। इसके बाद है आज़ाद दस्ता। आज़ाद दस्ता नामक संगठन का गठन किस उद्देश्य से किया गया था? तो सरकार को युद्ध कार्यों में बाधा पहुंचाने के लिए किया गया था। मुजफ्फरपुर बमकांड, मुजफ्फरपुर बमकांड उन्नीस सौ आठ ईस्वी में अभियुक्तों में, में किसे फांसी दी गई थी? तो खुदीराम बोस को फांसी, फांसी दी गई थी। बिहार के अधिकांश वर्षा कहाँ से प्राप्त होती है? तो बंगाल की खाड़ी के मानसून से। बंगाल की खाड़ी से के मानसून से बिहार में अधिक वर्षा होती है।
बिहार की अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार क्या है? तो बिहार की अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार कृषि है। बिहार के किस शहर में सबसे अधिक पर्यटक आते हैं? बोध गया में सबसे अधिक पर्यटक आते हैं बिहार में। बिहार का नामकरण किस रचना में सर्वप्रथम प्राप्त होता है? तो तबकात नासरी से प्राप्त बिहार का नामकरण के बारे में मिलता है, तबकात नासरी से। बुद्धिस्ट सर्किट, बुद्धिस्ट सर्किट नामक पथ निर्माण परियोजना में किस देश का सहयोग प्राप्त है? जापान का सहयोग प्राप्त है। इसके बाद निम्नलिखित में से कौन सा खनिज बिहार के नालंदा जिले में मिला है? तो क्वार्टजाइट, क्वार्टजाइट जो है नालंदा जिला में मिला है। निम्नलिखित में से किस जिले में ब्रह्मकुंड नामक जलकुंड स्थित है? नालंदा में ब्रह्मकुंड नामक जलकुंड स्थित है। इसके बाद है बिहार के किस नगर में दूरदर्शन केंद्र प्रथम केंद्र स्थापित किया था दूरदर्शन का? तो मुजफ्फरपुर में प्रथम दूरदर्शन केंद्र स्थापित किया गया था। कुशेश्वर शिव मंदिर बिहार के किस जिले में स्थित है? कुशेश्वर शिव मंदिर बिहार के दरभंगा जिले में, दरभंगा में स्थित है। कहाँ है? दरभंगा में स्थित है। सीतामढ़ी योजना का संबंध किससे है? तो प्रारंभिक शिक्षा, सीतामढ़ी, सीतामढ़ी योजना का संबंध किससे है? तो प्रारंभिक शिक्षा विस्तार जिला मंडल योजना से है और बिहार शिक्षा परियोजना परिषद द्वारा शिक्षा तथा साक्षरता प्रसार कार्यक्रम दोनों से संबंधित है सीतामढ़ी योजना। मध्यकालीन बिहार में आए, मध्यकालीन बिहार में आए ईरानी यात्री में कौन एक धर्माचार्य था? तो, तो बहबहावी, बहबहानी था जो एक धर्माचार्य था। बिहार आने वाला पहला अंग्रेज यात्री कौन था? रॉल्फ फिच। बिहार आने वाला पहला अंग्रेज यात्री कौन था? रॉल्फ फिच था। कुंवर सिंह के भाई अमर सिंह ने अठारह सौ सत्तावन के आंदोलन के दौरान अब कहाँ सरकार की स्थापना की थी? कहाँ सरकार के थे? कैमूर में सरकार की समांतर सरकार की स्थापना की थी। अठारह सौ सत्तावन में जगदीशपुर में किसके नेतृत्व का समांतर सरकार की स्थापना की थी? तो हरकिशन सिंह के नेतृत्व में किया थी समांतर सरकार की स्थापना। अठारह सौ सत्तावन के आंदोलन के दौरान बिहार के किन दो जिलों के बीच एक्सप्रेस डाक की नई लाइनें खोली गई थी? तो पूर्णिया और मुजफ्फरपुर के बीच एक्सप्रेस डाक की नई लाइनें खोली गई थी। इसके बाद रीवा के युद्ध, रीवा के युद्ध में कुंवर सिंह ने किस प्रमुख क्रांतिकारी को सहयोग किया था? नाना साहब को सहयोग किया था कुंवर सिंह ने। किसमें? रीवा के युद्ध में। अठारह सौ सत्तावन के आंदोलन के दौरान बिहार की, बिहार में कहाँ जमींदारों ने ईस्ट इंडिया कंपनी को साथ दिया था? हथुआ में। जमींदारों ने ईस्ट इंडिया कंपनी को साथ दिया था, हथुआ के जमींदारों ने साथ दिया था। निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में संथालों ने अठारह सौ पचपन छप्पन में अपनी सरकार की घोषणा की थी? तो भागलपुर राजमहल के क्षेत्र में, भागलपुर राजमहल के क्षेत्र में। बिहार में, बिहार में भवानी मंदिर क्रांतिकारी संस्था का स्थापना किस, किसने की थी? भूपेंद्र नारायण दत्त ने। भूपेंद्र नारायण दत्त ने बिहार में भवानी मंदिर क्रांतिकारी संस्था की स्थापना की थी।
जान, जानकीधारी प्रसाद द्वारा, जानकीधारी प्रसाद द्वारा बिहार के किस जिले में होम रूल लीग की स्थापना की गई थी? तो बिहार के किस जिले में होम रूल की स्थापना की गई थी? तो मुजफ्फरपुर में। मुजफ्फरपुर में किसके द्वारा की गई थी? तो जानकीधारी प्रसाद के द्वारा की गई थी। इसके बाद बिहार में बिहार में चौकीदारी कर बंदी आंदोलन सर्वप्रथम कहाँ से प्रारंभ हुआ? बेतिया से प्रारंभ हुआ था। बिहार में चौकीदारी कर बंदी आंदोलन सर्वप्रथम कहाँ से प्रारंभ हुआ था? बेतिया से प्रारंभ हुआ था। बिहार बिहार के टेक्स्ट बुक भवन कहाँ स्थित है? बिहार में जो है, बिहार में टेक्स्ट बुक भवन कहाँ है? तो औरंगाबाद में स्थित है। कांग्रेस के किस, कांग्रेस के किस अधिवेशन से बिहार में असहयोग के प्रति प्रेरणा मिली थी? नागपुर नागपुर से। इसके बाद शिक्षा को जन जन तक पहुँचाने के लिए गरीबी रेखा के नीचे जीवन बसर कर रहे परिवारों के बच्चों को एक रुपया प्रतिदिन की दर से शिक्षा प्रोत्साहन भत्ता देने की योजना बिहार सरकार ने किस वर्ष प्रारंभ की थी? तो उन्नीस सौ निन्यानवे में इसको प्रारंभ की थी। बिहार में राष्ट्रीय साक्षरता मिशन कार्यक्रम का शुभारंभ कब किया गया था? आठ मई उन्नीस सौ अट्ठासी को शुरू किया गया था। जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर वाला जिला कौन है? मधेपुरा है। सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर वाला जिला कौन है? मधेपुरा है। इसका बिहार में भूमि अधिसीमा अधिनियम कब पारित हुआ था? उन्नीस सौ इकसठ में। बिहार में भूमि अधिसीमा अधिनियम, भूमि अधिसीमा अधिनियम कब पारित हुआ था? उन्नीस सौ इकसठ में पारित हुआ था। महानदी, महानंदा नदी में बाढ़ आने पर बिहार के किस जिले में सबसे अधिक क्षति पहुँचती है? तो कटिहार में सबसे ज़्यादा क्षति पहुँचती है। निम्नलिखित में से कौन सा जिला बिहार राज्य के अंतर्गत नहीं है? तो देवघर बिहार में नहीं, बाकी जमुई, औरंगाबाद और गया जो है बिहार में है। निम्नलिखित में से किसको बिहार की नदियों में शामिल नहीं किया जा सकता है? तो स्वर्ण रेखा को। इसमें है गंडक, पुनपुन और कोसी जो है बिहार के नदियों में शामिल है। स्वर्ण रेखा जो है झारखंड की नदी में शामिल होती है। अविभाजित बिहार में कुल कितने जिले थे? तो पचपन जिले थे। अविभाजित बिहार में कुल कितने जिले थे? पचपन जिले थे। इसके बाद बिहार में कुल कितने जिले नेपाल की सीमा से है? बिहार को कुल कितने जिले नेपाल के सीमा से लगे हुए हैं? तो सात जिला जो है नेपाल की सीमा से लगे हुए हैं। और अंतिम क्वेश्चन है जो पचासवां क्वेश्चन है, दो सौ पचासवां क्वेश्चन है कि बिहार पुनर्गठन विधेयक 2000 को भारत के राष्ट्रपति की स्वीकृति किस तिथि को प्राप्त हुई थी? तो 28 अगस्त 2000 को, 28 अगस्त 2000 से। तो इस तरह से हम लोगों ने बिहार एक अवलोकन, बिहार एक अवलोकन से संबंधित महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव जितने भी क्वेश्चन थे उसको हम लोग देखे हैं। और फिर इससे आगे अगले वीडियो में इससे आगे देखेंगे कुछ क्वेश्चन। तो तब तक के लिए धन्यवाद।